हेलो एवरीवन, आज मैं आपको टमाटर का पाउडर बनाना बताऊंगी। और कुछ लोगों को शिकायत रहती है कि हमारे टमाटर जब हम इनको सुखाते हैं तो फफूंदी पड़ जाती है, लेकिन अगर आप मेरे मेथड से बनाएंगे तो आपके टमाटर का पाउडर बिल्कुल परफेक्ट बनेगा और इसमें फफूंदी नहीं पड़ेगी और ये बहुत आसानी से आप घर में बना लेंगे। आप इसको किसी भी स्नैक में या सूप में या फिर सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं और ये सालों ख़राब नहीं होता। सबसे पहले एक किलो हम टमाटर लेंगे। ये ध्यान रहे कि टमाटर हमें गाढ़े लाल रंग के लेने हैं और इनको हमें धोकर बिल्कुल इनका पानी सुखा लेना है और टाइट टमाटर होने चाहिए। फिर हम इसमें इनको एक चॉपिंग बोर्ड पर डालकर बारीक बारीक हम काट लेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से काट सकते हैं जिस भी शेप में चाहें। और फिर किसी भी पैन में इनको डाल लें और डालकर आंच पर चढ़ा दें। आंच अभी हमें हल्की रखनी है और फिर हम इनको ढक्कन लगा देंगे जब तक इन ये पानी नहीं छोड़ते हैं। पानी हमें एक बूंद भी नहीं डालनी है। फिर इनमें पानी निकल आएगा तो हमें मीडियम हॉट मीडियम हमें आंच कर देनी है और इनका पानी हमें ड्राई कर लेना है और बीच बीच में हमें चमचा चलाते रहना है। फिर इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर की हम डालेंगे, इससे हमारे टमाटर का पाउडर ख़राब नहीं होगा। और कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डाल देंगे, आपकी मर्ज़ी है, आप डाल सक ना चाहें तो डाल सकते हैं। नमक बिल्कुल नहीं डालें, नमक से हमारे टमाटर ख़राब होने का डर रहता है। फिर हम इनको चम्मच से चलाते रहेंगे और चम्मच से दबाएंगे और या फिर किसी भी पोटैटो मैशर से आप इनको दबा दबा कर पका लें, जिससे कि ये मैश हो जाएंगे। बिल्कुल भी आप ये मत सोचिएगा कि इनका पेस्ट बनाया जा सकता है और इनका पानी हमें बिल्कुल सुखा लेना है, पेस्ट से अच्छा नहीं बनेगा। फिर किसी भी थाली पर थोड़ा सा तेल या घी लगाकर हम इनको फैला देंगे और बहुत तेज़ धूप में हम इनको रख देंगे। अगर आपके घर में धूप नहीं आती तो पंखे के नीचे भी ये ख़राब नहीं होंगे। कोई भी पतला कपड़ा डालकर इसके ऊपर से आप इनको सुखा सकते हैं और इनको पलट पलट कर हम इनको सुखाएंगे। जब ऊपर एक पपड़ी आ जाएगी फिर से हम इनको पलट कर सुखाएंगे। ऐसे ही हमें तीन चार दिन लगेंगे और इसको हमें सुखा लेना है। फिर हम इनको, आप इनको बाहर तेज़ धूप में रखते रहिए और ये बरसात के मौसम से पहले पहले आप बना लीजिए। और ये देखिए हमारे चार पाँच दिन लगे हैं। अब हमारे टमाटर सूख चुके हैं। अब इनको किसी भी मिक्सी के गिलास में डालकर हम इनका बा, बिल्कुल बारीक पाउडर हम इनको पीस लेंगे। मिक्सी के गिलास में मैंने इनको डाल लिया है और इनका बारीक पाउडर बिल्कुल बन चुका है। अब किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसको डाल लीजिए। किसी भी चिप्स की सीजलिंग में या फिर स्नैक में ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं और आप इसको किसी भी सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।
और जब आप इसको किसी भी एयरटाइट कंटेनर में भर कर रखेंगे तो ये सालों भी ख़राब नहीं होगा और ये बहुत अच्छा रहेगा, ना ही इसका कलर ख़राब होगा। देखिए ये बनकर तैयार हो चुका है। आप इसको फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। रेसिपी देखने के लिए आप सबका शुक्रिया।